हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सब? होप करता हूँ आप सब बढ़िया होंगे। तो आज की क्लास में हम एक्सरसाइज नंबर 3.7 का क्वेश्चन नंबर 8 करेंगे। तो देखते हैं इस क्वेश्चन में क्या कह रही है। ABCD is a cyclic quadrilateral, find the angles of the cyclic quadrilateral. Okay, तो सबसे पहले आपको ये समझना होगा कि cyclic quadrilateral क्या होता है। तो कोई भी एक ऐसी फिगर जिसकी चार साइड हो उसको क्या बोलते हैं? क्वाड्रिलेटरल बोलते हैं। जैसे आपका स्क्वायर है, रेक्टेंगल है, या फिर आपका पैरेललोग्राम है, तो ये सभी क्या है? ये क्वाड्रिलेटरल है। तो कोई भी एक ऐसी फिगर जिसकी चार साइड हो उसको बोलेंगे क्वाड्रिलेटरल। और हमारा साइक्लिक का मतलब क्या होता है? अगर किसी भी क्वाड्रिलेटरल को उठा के मैं सर्कल के अंदर डाल दूं तो वो क्या बन जाएगा? cyclic quadrilateral बन जाएगा। आइए चीज समझ आपको। तो इस क्वेश्चन में हमें एक फिगर दे रखी है जिसके अंदर हमें एक cyclic quadrilateral दे रखा है। तो इस cyclic quadrilateral के हमें एंगल्स निकालने हैं, यानी कि एंगल ए बी सी डी सभी एंगल्स की वैल्यूज निकालनी है। तो देखो सभी एंगल्स कैसे निकालेंगे, हम एक प्रॉपर्टी का यूज करेंगे। शायद ये प्रॉपर्टी आपने नाइन्थ क्लास में पढ़ भी रखी होगी। तो वो प्रॉपर्टी क्या कहती है कि किसी भी cyclic quadrilateral के जो अपोजिट एंगल्स होते हैं उनका सम कितना होता है? 180 डिग्री होता है। यानी कि angle B plus angle D. देखो ये अपोजिट एंगल्स हैं, एंगल बी के सामने एंगल डी है, तो आमने सामने वाले एंगल्स को अगर ऐड करेंगे तो उनका सम हमेशा 180 डिग्री के इक्वल आएगा। और सेम उसी तरीके से एंगल ए के सामने वाला एंगल क्या है? एंगल सी, यानी कि angle A plus angle C भी कितना हो जाएगा? हमारा 180 डिग्री के इक्वल हो जाएगा। तो इस प्रॉपर्टी का यूज करके हम सभी एंगल्स की वैल्यूज निकाल लेंगे। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ एंगल ए मेरा कितना दे रखा है? एंगल ए मेरा है four y plus twenty. Angle B कितना है? एंगल बी है three y minus five. Angle C कितना है? एंगल सी है माइनस फोर एक्स। और एंगल डी कितना है? एंगल डी है मेरा minus seven x plus five. तो सभी एंगल्स की वैल्यूज लिख ली मैंने। तो अब प्रॉपर्टी का यूज करेंगे। तो मैं यहाँ पे बीच में लाइन ड्रॉ कर लेता हूँ। तो प्रॉपर्टी क्या कहती है कि अपोजिट एंगल्स का सम कितना होता है? 180 डिग्री, यानी कि angle A plus angle C किसके इक्वल होगा? 180 डिग्री के इक्वल। सेम उसी तरीके से angle B plus angle D, इनका सम भी 180 डिग्री के इक्वल होगा। ठीक है, तो देखो एंगल ए मेरा कितना है? एंगल ए है मेरा फोर वाई प्लस ट्वेंटी, और एंगल सी कितना है मेरा? एंगल सी है minus four x equal to one eighty degree. तो इसको सॉल्व करेंगे। देखो ये जो ट्वेंटी है ये आपका इधर प्लस में है, तो अगर इस ट्वेंटी को मैं उधर भेज दूंगा तो उधर जाके सब्ट्रैक्ट हो जाएगा। तो मैं लिखूंगा four y minus four x equal to one eighty में से अगर ट्वेंटी सब्ट्रैक्ट होगा तो कितना आएगा आंसर? आंसर आएगा आपका वन सिक्सटी डिग्री।
ये चीज़ आ गई हमारी। अब क्या करेंगे, देखो लेफ्ट साइड आपका फोर कॉमन आ रहा है तो फोर कॉमन ले लेंगे। Y minus x is equal to one sixty degree. अब देखो ये जो फोर है आपका, ये y minus x के साथ मल्टीप्लाई है, तो अगर इसको मैं राइट साइड भेजूंगा तो इधर आके ये आपका डिवाइड में आ जाएगा। तो इसको मैं इरेज करके डिवाइड में लेके आता हूँ, ये यहाँ से हट के इधर डिवाइड में आ जाएगा। और 160 को अगर मैं फोर से डिवाइड करूंगा तो आंसर कितना आएगा मेरा, 40 डिग्री। तो इसको कंप्लीटली इरेज करके मैं यहाँ पे डायरेक्ट 40 डिग्री लिख देता हूँ। आई ये चीज़ समझ आपको? तो ये मैंने इस कंडीशन को सोल्व कर दिया। सेम उसी तरीके से यहाँ पे भी देखो वैल्यूज पुट करेंगे। यहाँ पे देखो एंगल बी कितना है मेरा, एंगल बी है थ्री वाई माइनस फाइव और एंगल डी कितना है minus seven x plus five equal to one eighty degree. ठीक है, यहाँ पर देखो आपका प्लस फाइव है और यहाँ पे माइनस फाइव है, तो ये आपस में कैंसिल हो जाएंगे। तो मेरी क्या वैल्यू आई, three y minus seven x is equal to one eighty degree. Clear? तो ये मेरी सेकंड इक्वेशन आ गई और ये मेरी फर्स्ट इक्वेशन थी। तो इनको लिख देते हैं, ये मेरी पहली इक्वेशन है और ये मेरी सेकंड इक्वेशन है। तो मेरी दोनों इक्वेशन आ चुकी है। तो हमने जस्ट क्या किया, प्रॉपर्टी का यूज करके हमने दो इक्वेशन बना ली। अब देखो ये दोनों इक्वेशन क्या है, लीनियर इक्वेशन है। तो आपको पता है लीनियर इक्वेशन को हम कैसे सोल्व करते हैं। लीनियर इक्वेशन को सोल्व करने के बहुत सारे मेथड होते हैं, जैसे कि आपका सब्सटीट्यूशन मेथड है, एलिमिनेशन मेथड है और आपका क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड है। तो आपकी मर्जी है, आप किसी भी मेथड से इन दोनों इक्वेशन को सोल्व कर सकते हो। तो जो मेथड आपको अच्छे से आता है ना, जिसकी आपने अच्छे से प्रैक्टिस कर रखी है, आप उस मेथड से इसको सोल्व कर लेना और किसी भी मेथड से सोल्व करो, आंसर आपका सेम आएगा। ओके, मैं इन दोनों इक्वेशन को एलिमिनेशन मेथड से सोल्व करता हूं और इन दोनों इक्वेशन को सोल्व करेंगे नेक्स्ट पेज पे। तो ये हमारी दोनों इक्वेशन आ गई थी। अब इन दोनों इक्वेशन को एलिमिनेशन मेथड से सोल्व करेंगे। तो आपको पता है एलिमिनेशन मेथड में हम क्या करते हैं, या तो हम y वाले जो कोफिशिएंट है उनको सेम करेंगे या फिर हम x वाले कोफिशिएंट्स को सेम करेंगे। तो मान के चलो मैं y के कोफिशिएंट को सेम करता हूं। तो देखो पहली इक्वेशन का y का कोफिशिएंट क्या है, वन है, और सेकंड इक्वेशन में y का कोफिशिएंट क्या है, थ्री है। तो अगर मुझे y के कोफिशिएंट सेम करने हैं तो मैं क्या करूंगा, तो देखो अगर मैं पहली इक्वेशन को थ्री से मल्टीप्लाई कर दूं तो जो मेरे y के कोफिशिएंट है वो सेम हो जाएंगे। तो यहाँ पे देखो मैं मल्टीप्लाई करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पे मैं लिखूंगा multiplying equation number one by three, equation number one को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे। तो देखो इक्वल टू के लेफ्ट साइड भी मल्टीप्लाई करना है और इक्वल टू के राइट साइड भी मल्टीप्लाई करना है। कई बच्चे ना मिस्टेक कर देते हैं कि एक साइड मल्टीप्लाई कर देते हैं, दूसरी साइड मल्टीप्लाई नहीं करते, तो आपको ये मिस्टेक नहीं करनी। तो देखो किस तरीके से मल्टीप्लाई करेंगे, three into y minus x equal to forty into three.
तो मल्टीप्लाई करने पर देखो क्या आएगा, थ्री इंटू वाई कितना हो जाएगा, थ्री वाई, और थ्री इंटू एक्स हो जाएगा three x equal to forty into three हो जाएगा आपका वन ट्वेंटी। तो इसको मान लेते हैं इक्वेशन नंबर थ्री। तो देखो जो हमारी सेकंड इक्वेशन है और थर्ड इक्वेशन है, उनके जो वाई वाले कोफिशिएंट है वो आपके सेम आ चुके हैं। ये भी थ्री है और ये भी थ्री है, दोनों सेम आ चुके हैं, यानी कि हमारा जो पहला स्टेप है वो हमारा कंप्लीट होता है। अब दूसरा स्टेप करेंगे। तो देखो दूसरे स्टेप की मैं आपको ट्रिक बताता हूँ। सेकंड स्टेप में क्या करेंगे, जस्ट इनके साइन देख लो, जो थ्री वाई है इसका साइन देख लो क्या है, प्लस है। सेम उसी तरीके से नीचे वाली इक्वेशन का भी साइन क्या है, प्लस है। तो अगर इनके साइन सेम आ जाए तो आप क्या करोगे, मैं आपको देखो लिख देता हूँ। अगर इनके साइन सेम आ जाए तो आप करोगे सब्ट्रैक्ट, आई चीज समझ। और मान लो इनके साइन डिफरेंट आ जाए, यानी कि मान लो ये प्लस थ्री है और ये मान लो नीचे वाला माइनस थ्री आ जाए, तो उस केस में क्या करोगे, उस केस में ऐड करोगे। लेकिन यहाँ पे तो देखो दोनों प्लस प्लस है, यानी कि सब्ट्रैक्ट करेंगे। तो बड़ी इक्वेशन में से हमेशा छोटी इक्वेशन सब्ट्रैक्ट की जाती है। तो देखो सेकंड इक्वेशन मेरी बड़ी है क्योंकि देखो यहाँ पे 180 है, यहाँ पे 120 है। तो मैं सेकंड इक्वेशन में से थर्ड इक्वेशन को सब्ट्रैक्ट करूंगा। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ, मैं यहाँ पे लाइन ड्रॉ कर लेता हूँ। यहाँ पे मैं लिखूंगा subtracting equation number three from equation number two. तो बड़ी इक्वेशन ऊपर लिखेंगे, तो बड़ी इक्वेशन क्या है, three y minus seven x equal to one eighty, और छोटी इक्वेशन क्या है, three y minus three x equal to one twenty. Subtract करेंगे तो देखो जब भी सब्ट्रैक्ट करते हैं ना तो साइन आपके चेंज हो जाते हैं, तो माइनस वाले प्लस हो जाएंगे और प्लस वाले माइनस हो जाएंगे। तो ये माइनस थ्री एक्स प्लस हो जाएगा, ये वन ट्वेंटी आपका माइनस हो जाएगा। तो थ्री वाई में से थ्री वाई गया, ये तो पूरा कैंसिल। ये देखो माइनस सेवन एक्स है और ये प्लस थ्री एक्स है, तो कितना आएगा, minus four x equal to one eighty में से वन ट्वेंटी गया तो कितना आएगा, ये आएगा आपका सिक्सटी। तो देखो ये जो माइनस फोर एक्स है ये आपका एक्स के साथ मल्टीप्लाई है, तो अगर इस माइनस फोर एक्स को मैं उधर भेजूंगा तो डिवाइड हो जाएगा, तो x is equal to sixty by minus four, और ये आपका कैंसिल होगा तो कितना आएगा आंसर, माइनस फिफ्टीन। तो मेरी एक्स की वैल्यू क्या आ गई, माइनस फिफ्टीन आ चुकी है। अब निकालेंगे वाई की वैल्यू। तो वाई की वैल्यू निकालने के लिए मैं क्या करूंगा, इस एक्स की वैल्यू का यूज करूंगा। तो किसी भी इक्वेशन के अंदर आपकी मर्जी है, चाहे फर्स्ट सेकंड थर्ड, किसी भी इक्वेशन के अंदर इस एक्स की वैल्यू को पुट करो, आपकी वाई की वैल्यू आ जाएगी। तो ट्राई यही करना कि जो सबसे सिंपल इक्वेशन है ना उसके अंदर पुट करना। तो देखो मेरी सबसे सिंपल इक्वेशन कौन सी है, इक्वेशन नंबर वन मेरी सबसे सिंपल है, इसलिए इस एक्स की वैल्यू को हम इक्वेशन नंबर वन के अंदर पुट करेंगे। तो मैं इसको इरेज कर देता हूं।
मेरी x की वैल्यू क्या है? माइनस फिफ्टीन। तो इस इक्वेशन के अंदर जहां भी आपको x दिख रहा है वहां पे माइनस फिफ्टीन पुट कर देंगे। तो y माइनस और x की वैल्यू है minus fifteen equal to forty. तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, y plus fifteen is equal to forty, plus fifteen उधर जाके सब्ट्रैक्ट हो जाएगा। तो फोर्टी में से फिफ्टीन गया तो कितना आएगा? ट्वेंटी फाइव। तो मेरी y की वैल्यू ट्वेंटी फाइव आ गई और x की वैल्यू मेरी माइनस फिफ्टीन आ चुकी है। लेकिन क्वेश्चन के अंदर हमें सभी एंगल्स की वैल्यू निकालनी थी। तो देखो वैल्यू कैसे निकालेंगे, तो इसको मैं इरेज कर देता हूं। एंगल ए मेरा किसके इक्वल है? फोर वाई प्लस ट्वेंटी। तो इस इक्वेशन के अंदर जहां पे y है वहां पे y की वैल्यू पुट करेंगे। तो y मेरा कितना है? ट्वेंटी फाइव। तो y into twenty five plus twenty, twenty five into four कितना हो जाएगा? हंड्रेड, और हंड्रेड प्लस ट्वेंटी, एंगल ए मेरा आ गया वन हंड्रेड ट्वेंटी। तो एंगल ए मेरा वन हंड्रेड ट्वेंटी है और एंगल बी कितना है मेरा? एंगल बी निकालेंगे। एंगल बी है मेरा थ्री वाई माइनस फाइव। तो वैल्यू पुट करेंगे three into twenty five minus five, तो सेवेंटी फाइव माइनस फाइव, तो ये हो गया मेरा सेवेंटी। तो एंगल बी मेरा है सेवेंटी डिग्री। तो एंगल बी भी आ गया मेरा। एंगल सी निकालेंगे तो एंगल सी है मेरा माइनस फोर एक्स और माइनस फोर इंटू एक्स की वैल्यू है माइनस फिफ्टीन, माइनस फिफ्टीन, तो एंगल सी आ गया मेरा। देखो माइनस से माइनस कैंसिल, फिफ्टीन फोर जा सिक्सटी, तो एंगल सी मेरा सिक्सटी डिग्री आ गया। सेम उसी तरीके से एंगल डी भी निकालेंगे। तो एंगल डी मेरा किसके इक्वल है? Minus seven x plus five, value put करेंगे minus seven into minus fifteen plus five, minus से माइनस कैंसिल, और सेवन इंटू फिफ्टीन कितना होता है? One hundred five, one hundred five plus five कितना होता है? वन हंड्रेड टेन। तो एंगल डी मेरा कितना आ गया? वन हंड्रेड टेन। तो देखो मेरे सभी एंगल्स की वैल्यू आ चुकी है। तो यहाँ पे हमारा क्वेश्चन कंप्लीट होता है। तो जस्ट इस क्वेश्चन में क्या करना था, पहले प्रॉपर्टी लगानी थी, प्रॉपर्टी से मेरी दो इक्वेशन आ जाएगी, फिर उन दोनों इक्वेशन को सॉल्व करके मेरी एक्स और वाई की वैल्यू आ गई, फिर इन एक्स और वाई की वैल्यू मैंने एंगल्स में पुट कर दी तो मेरी एंगल्स की वैल्यू आ गई। तो यहाँ पे हमारा क्वेश्चन कंप्लीट होता है। तो होप करता हूँ आपको ये सॉल्यूशन समझ आया होगा, और अगर आपको ये सॉल्यूशन समझ आया तो आप इस वीडियो को प्लीज़ लाइक करें और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। और अगर आपका कोई डाउट या क्वेरी है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज करके पूछ सकते हैं, और प्लीज़ कमेंट करके बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। Thank you.